हाय नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक बार मेरे YouTube channel share with Arup में। तो दोस्तों नॉर्थ ईस्ट के अलग अलग राज्य से काफ़ी सारे खबरें हैं आज मेरे पास, Arunachal प्रदेश से लेकर Mizoram से लेकर नागालैंड तक कई सारे राज्य से कई सारे जो है खबरें आई है आज, जो कि मैं आप लोगों को आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो, एक एक करके देखते हैं क्या है वो खबरें। तो सबसे पहले बात करते हैं Arunachal प्रदेश की। तो Arunachal प्रदेश में शनिवार के दिन पापुम पारे जिले में सागाली सेपा रोड के बीच एक स्टील का ब्रिज देखते ही देखते ताश के पत्तों की तरह ढह गया। हालांकि अच्छी बात यह है कि जब ये ब्रिज टूट रहा था उस वक्त ब्रिज के ऊपर या नीचे कोई नहीं था, यानी कि किसी को भी चोट लगने की खबर नहीं आई और ये ये ब्रिज अंडर कंस्ट्रक्शन चल रहा था। बताया जा रहा है कि ये ब्रिज सू नदी के ऊपर बनाया गया था, नेशनल हाईवे तेरह के करीब था। लेकिन इसमें मज़ेदार बात यह है कि जब इस पूरे मामले में प्रोजेक्ट मैनेजर सूसी आईआरबीसीएल से पूछा गया कि ये ब्रिज जो है इतना कमज़ोर कैसे था, कैसे टूट गया, क्योंकि इस ब्रिज का जो ठेका है सीधा Union Road Transport and Highway Ministry द्वारा सीधा जो है इस कंपनी को दिया गया था। तो इनसे जब पूछा गया तो आपका ब्रिज इतना कमज़ोर क्यों था, कैसे टूट गया, तो इनका कहना था कि
मैं नहीं बताऊंगा।
यानी कि जिस कंपनी को ये ब्रिज बनाने का ठेका दिया गया था वो कंपनी फिलहाल कुछ भी बोलने से बच रही है या फिर कुछ बताना नहीं चाहती है। वहाँ दूसरी तरफ पापुम पारे जिले के एसपी नीलम नेगा ने यह कहा है कि जब ये हादसा हुआ, इस हादसे में किसी को भी चोट लगने का जो है कंप्लेंट पुलिस स्टेशन में दर्ज नहीं हुआ है फिलहाल। तो वहाँ दूसरी तरफ स्थानीय लोगों का कहना है कि कंपनी ने इस पूरे ब्रिज को बनाने में काफ़ी लो ग्रेड का सामान इस्तेमाल किया है, जिस वजह से ये ब्रिज अंडर कंस्ट्रक्शन में था फिर भी टूट गया है, मतलब ख़त्म हो गया है। तो फिलहाल हम तो यही कहेंगे कंपनी से, भैया कौन सी चक्की का आटा आप लोगों ने यूज़ किया है इस ब्रिज को बनाने के लिए भाई, जो है अंडर कंस्ट्रक्शन में ही टूट गया। या फिर सोचिए अगर इसके ऊपर कोई होता या फिर इसके चपेट में अगर लोग आ जाते तो क्या हाल होता। तो अब बढ़ते हैं हमारी अगली खबर की ओर। तो हमारी अगली खबर है Mizoram से। Mizoram में पिछले कुछ दिनों से ये देखा जा रहा है कि म्यांमार से आए हुए शरणार्थी, यानी कि म्यांमार से आए हुए रिफ्यूजी की संख्या यहाँ तेज़ी से बढ़ती हुई नज़र आ रही है, जो कि काफ़ी चिंता का विषय है। Mizoram और म्यांमार बॉर्डर इलाके में पिछले कुछ दिनों से गोलीबारी और बम धमाकों की आवाज़ सुनाई दे रही है। Mizoram के होम मिनिस्टर लालछम लाइना का कहना है कि हो सकता है कि म्यांमार आर्मी द्वारा वहां से काफ़ी लोगों को गोली मारकर या फिर जो है आर्मी द्वारा खदेड़ा जा रहा है, जिस वजह से वहां से है जो है ज़्यादातर शरणार्थी Mizoram में आके शरण ले रहे हैं, यानी कि भारत में आके ये लोग शरण ले रहे हैं। तो वहाँ Mizoram के डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा ये कहना है कि हम ऑफिशियल तौर पे इन रिफ्यूजी का कोई मदद नहीं कर सकते, क्योंकि इन्हें भारत सरकार द्वारा या फिर कोई भी इंटरनेशनल एजेंसी द्वारा इनको रिफ्यूजी घोषित नहीं किया गया है, यानी कि इनको रिफ्यूजी का स्टेटस फिलहाल नहीं दिया गया है।
तो फिलहाल राज्य में शरणार्थियों की बात करें तो राज्य में फिलहाल 11,000 रिफ्यूजीज हो गए हैं, जो कि पहले से काफ़ी बढ़ गए हैं और इनकी मदद इंसानियत के तौर पे वहाँ के लोकल लोग ही कर रहे हैं। एनजीओ द्वारा इनकी मदद की जा रही है, इनके खाने पीने का सामान दिया जा रहा है, यंग मिजो एसोसिएशन द्वारा उनकी मदद की जा रही है। तो वहाँ दूसरी तरफ अगर बात करें सीआईडी की, जो इन रिफ्यूजीज़ की जो है आंकड़े रखती है या फिर जो है बताती है, आप एक तरह से कह सकते हैं, इनका कहना है कि मार्च इस साल के मार्च तक जो है यहाँ चंपाई डिस्ट्रिक्ट में 4550 रिफ्यूजी थे और अजवेल डिस्ट्रिक्ट में 1700 रिफ्यूजीज थे, जो कि चीन जू कम्युनिटीज़ के थे और इनकी जो है कल्चर है, संस्कृति है, वो ये जो है वहाँ के लोकल मिजो लोगों से बिल्कुल मिलती जुलती है। तो अब बढ़ते हैं हमारी तीसरी खबर की ओर। तो हमारी तीसरी खबर है Manipur से। Manipur में दो दिन के दौरे पर पहुंची बीजेपी की Smriti Irani. Smriti Irani यहाँ एक खास कार्यक्रम में पहुंची है जिसका नाम बताया जा रहा है पोषण माह, जो कि Manipur का एक कार्यक्रम है। यहाँ उन्होंने महिलाओं के साथ साइकिल भी चलाया। पहले आप ये साइकिल वाला video देखिए।
हम बहुत खुश हैं, हम लोग हम लोग बहुत खुश हैं मैडम के साथ साइकिल चलने से हमारा आंगनबाड़ी बहुत खुश हुआ। मैडम का साथ कीजिए। हमारा वो नहीं तो थोड़ा।
इसके साथ ही अगर बात करें Smriti Irani के दो दिन के Manipur के दौरे पे, तो उनका खास उद्देश्य ये बताया जा रहा है कि वे फिलहाल जो है आंगनवाड़ी महिलाओं से मिलने आए हैं, खास तौर पे प्रेग्नेंट महिला और कम उम्र की लड़कियों से मिलने आ रहे हैं, उनको मेडिकल इक्विपमेंट्स बांटा जाएगा, ये कहा जा रहा है। साथ ही इम्फाल के बासापुरा में सेक्रेटरीट बनाने के ऊपर भी वह मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह जी से बात करेंगे और वे कल यानी कि सोमवार के दिन पंचायत के ऊपर एक मीटिंग बुलाएंगे, यानी कि पंचायत में क्या रिसोर्सेज की ज़रूरत है उसके ऊपर एक बैठक करेंगे। तो अब बढ़ते हैं हमारी अगली खबर की ओर। तो हमारी अगली खबर है Assam से। Assam में बुधवार को Nimati Ghat में जो घटना हुई थी वो आप लोगों को पता ही होगा अगर आप लोग मेरे YouTube channel से जुड़े हुए हैं। तो इस घटना के बाद अब सब कुछ जो है सुधार में आ रहा है, मतलब एक ही दिन में थर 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 मतलब सब कुछ चेंज हो गया यहाँ पे। पहले जो है यहाँ जो है नाव पे कौन कौन चल रहा था इसका भी कोई लिस्ट नहीं बनता था, यानी कि नाव पे अगर कोई भी डूब के अगर बह जाता है तो इसका भी कोई हिसाब किताब नहीं था। लेकिन अब जो है सब कुछ सही तरीके से होने लग गया है धीरे धीरे। या जो है लाइफ जैकेट भी मिलना शुरू हो गया है, लिस्ट भी बनना शुरू हो गया है कौन कौन चल रहा है नाव पे। इसके साथ ही आज ताज़ा अपडेट ये आया है कि यहाँ छः लोगों को Nimati Ghat में गिरफ्तार कर लिया गया है। इनके ऊपर लापरवाही का आरोप लगाया गया है, यानी कि Jorhat के एसपी Jorhat के एसपी अंकुर जैन द्वारा ये आरोप लगाया गया है कि इनके ऊपर लापरवाही का क्रिमिनल केस चलेगा। इसके साथ ही इससे पहले जब हमारे Assam के मुख्यमंत्री डॉक्टर हिमंत बिस्वा सरमा Nimati Ghat में पहुंचे थे, उन्होंने कहा था कि जिन लोगों ने भी लापरवाही दिखाई थी इस पूरे मामले में, जिनके वजह से भी ये घटना घटी है, उनके ऊपर जो है क्रिमिनल केस चलाया जाएगा। तो यही है इस मामले की फिलहाल अपडेट। तो अब बढ़ते हैं हमारी अगली और आखिरी खबर की ओर। तो हमारी अगली और आखिरी खबर है नागालैंड से। नागालैंड से शुक्रवार को एक खबर आई थी कि यहाँ केंद्र सरकार द्वारा यानी कि Central government द्वारा यहाँ आर बी रवि जो कि नागालैंड के गवर्नर थे, उनको उनके पद से हटा दिया गया था क्योंकि उनका एनएससीएन के साथ कुछ मतभेद हो गया था। इसके साथ ही आपको ये भी बता दें कि R B Ravi Naga peace talk के वार्ताकार भी थे, लेकिन अब रविवार को यह ताज़ा अपडेट आया है कि केंद्र सरकार द्वारा ये प्लानिंग किया जा रहा है कि आईबी डायरेक्टर रह चुके अक्षय कुमार मिश्रा को यहाँ जो है नागा पीस टॉक के नया वार्ताकार बनाए जाने का प्लानिंग चल रहा है, ये खबर सामने आ रही है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आज का वीडियो हम यहीं पे समाप्त करते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए, और अगर आप ऐसे ही वीडियो देखते रहना चाहते हैं तो भी मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को भी फेसबुक, व्हाट्सएप और ट्विटर पे भी शेयर जरूर कीजिए। और अगर आप हमारे youtube channel पे नए आए हैं तो PLEASE SUBSCRIBE ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।